कि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके में भी airtel में call forwarding लग चुकी है, अगर आप call forwarding hatana चाहते हैं तो कैसे हटा सकते हैं। आज के इस वीडियो में एक कोड मैं आपको बताऊंगा, उसी कोड के माध्यम से आप airtel की call forwarding को हटा सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो प्लीज़ जा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपको मिल सके। Call forwarding airtel की हटाने के लिए बहुत ही ईजी तरीका है, बहुत ही आसान तरीका है। सिंपल से आपको डायल पैड पे क्लिक करना। जैसे आप डायल पैड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपने क्या कोड डालना वो आप समझिएगा। स्टार, आपने क्या कोड डालना, स्टार टू वन स्टार, इतना कोड आपको यहाँ पे फीड करना। क्या क्या कोड है फिर से मैं आपको बता रहा हूँ, इस hash hash two one hash, star जो बोल गया था सॉरी उसके लिए, हैज हैज टू वन हैज। अब आपको यहाँ पे airtel वाले सिम से कॉल कर देना। यहाँ पे देख सकते हैं M M I code started हो चुका है। यहाँ पे call forwarding erase successfully. अगर आपके में call forwarding लगी थी तो यहाँ पे देख सकते हैं call forwarding erase successfully. अब आपके मोबाइल से जो call forwarding लगी थी airtel सिम में वो बिल्कुल अच्छी तरीके से हटा दिया गया। अब आपको जो कॉल करेगा वो आपके डायरेक्ट जो आपका airtel का नंबर उस पर आने वाला है। यहाँ पे call forwarding हटाने का आपने कोड जाना hash hash two one hash airtel के लिए है। आशा करता दोस्तों आपने सीखा कि airtel के सिम से call forwarding kaise hata सकते हैं। वीडियो, ये वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।